अगर मैं कोटा नहीं छोड़ता तो मैं हाथ जोड़े बहुत रिक्वेस्ट किया अलख सर से। कोचिंग का नेता था मैं, किसी को कूटना हो पीटना हो तो मुझे बुलाते थे, इसलिए मैं थोड़ा इमोशनल होता हूँ। कोटा क्यों छोड़ा? अगर कोटा नहीं छोड़ता तो मैं आपको पढ़ा पाता क्या? अगर मैं कोटा नहीं छोड़ता तो मैं आपको पढ़ा पाता क्या, बताइए? कोटा इसलिए छोड़ा कि मैं ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक पहुंच सकूं और मेरा कोई ज्यादा उद्देश्य नहीं था। हाथ जोड़े बहुत रिक्वेस्ट किया अलख सर से, है ना, कि सर प्लीज हमें भी मौका दो थोड़ा सा पढ़ाने का, आपके थ्रू जाएंगे तो बहुत ज्यादा बच्चों को पढ़ा सकते हैं। तब जाके अलख सर ने बोला कि चलो ठीक है हम सोचते हैं। तो बहुत मुश्किल से मौका मिला है, सर के हाथ पैर जोड़े तब जाके यहां तक पहुंचा हूं। और मुझे एक चीज पता है कि एजुकेशन की इंपॉर्टेंस क्या है, मुझे ये पता है, क्योंकि मैं बचपन में ना ऐसे फैमिली से बिलोंग करता था जहां पे प्राइवेट ट्यूशन तो छोड़ो, प्राइवेट स्कूल भी हम लोग डिजर्व नहीं कर सकते थे। हम दो भाई बहन थे, हम दोनों भाई बहन गवर्नमेंट स्कूल से पढ़े हुए हैं और गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़े हुए हैं। तो गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ाई होती नहीं थी, तो बचपन में कभी समझ नहीं आया कि एजुकेशन की इंपॉर्टेंस क्या होगी, मैं पढ़ता ही नहीं था वैसे भी। लेकिन धीरे धीरे जैसे ही सेवेंथ क्लास में गए, एट्थ क्लास में गए, नाइन्थ क्लास में गए तो और खराब हो गए साहब, है ना। बहुत बदमाश बच्चा था मैं, पूरे रिलेशन में सबसे बदमाश बच्चा मैं ही था, है ना। किसी को एग्जाम्पल देते थे कि कोई कितना खराब हो सकता है, कोई कितना उदंड हो सकता है, कोई कितना बदतमीज हो सकता है, है ना, वो मेरा एग्जाम्पल देते थे। और रिलेशन के बहुत सारे लोग आते थे तो जबरदस्ती मेरे से बिठा के पूछते थे, बताओ बताओ तो ट्वेंटी मल्टीप्लाई सिक्सटी कर दिया तो कितना हुआ? भाई साहब मुझे आता ही नहीं था। अंग्रेजी में कोई ट्रांसलेशन पूछ लेते थे, बताओ राम स्कूल जाता है, इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करो, चलो ये स्पेलिंग लिख के दिखाओ। भाई साहब इतनी बेइज्जती हुई मेरी, इतनी बेइज्जती हुई, तभी भी मुझे कुछ समझ नहीं आया, तभी मैं मजे लेता था <laughs> तभी भी मैं मजे लेता था, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता था। तुम कर लो बेइज्जती, जाके जो बेइज्जती करता था उसके बेटे को जाके कूट देता था। रिलेशन में चलता है कभी कभी, है ना। तभी भी मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता था, बढ़िया एकदम खुश था अपने जीवन में, मजे कर रहा था, एकदम सही जीवन चल रहा था। पढ़ने वढ़ने के कोई शौक थे नहीं। फिर नाइन्थ आया, फिर टेंथ आया, टेंथ के बाद थोड़ा बहुत इंटरेस्ट आया पढ़ने में और बोला कि साइंस लेंगे। अब ले तो लिया साइंस, गांव से चले गए मुजफ्फरपुर। मुजफ्फरपुर मेरी बुआ रहती थी, वहां पे पढ़ना शुरू किया। उसके बाद बहुत ही बड़ा नेता बना मैं, कोचिंग का नेता था मैं, किसी को कूटना हो पीटना हो तो मुझे बुलाते थे। फिर ट्वेल्थ के बाद कुछ ऐसा हुआ कि रियलाइज हुआ कि पढ़ना चाहिए, फिर पढ़ा, तब जाके समझ में आया कि यार हमें पता ही नहीं था कि पढ़ाई का इंपॉर्टेंस क्या होता है, पढ़ के लोग क्या कर सकते हैं, कहां पहुंच सकते हैं।
और खुद के लिए, खुद के फैमिली के लिए, अपने सोसाइटी के लिए क्या कर सकते हैं, कुछ पता ही नहीं था हमें। जब धीरे धीरे पढ़ा, थोड़ा समझ आया और जब इस लायक और इस मुकाम पे पहुंच गया तो मुझे एजुकेशन का इंपॉर्टेंस पता। आज भी गांव के घर में बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं, मेरे जैसे नहीं, पढ़ने वाले बच्चे होते हैं, लेकिन उनको समझ नहीं आता कि कहां से पढ़े, कैसे पढ़े। पहला ये बच्चा होता है, दूसरा ऐसे भी बच्चे होते हैं जिनको पता ही नहीं कि पढ़ने से क्या होगा, मतलब ही नहीं पता पढ़ाई कैसे होता है, कहां जाके पढ़ सकते हैं हम, पढ़ के हम क्या बन सकते हैं। भोले होते हैं बच्चे, तुम्हारी उम्र में एट नाइन टेंथ क्लास में बच्चे भोले होते हैं, उनको मजा आता है छोटी छोटी चीज, उनको ये पता ही नहीं चलता कि हम पढ़ के क्या कर सकते हैं और अभी हम पढ़ेंगे तो हमारा फ्यूचर कैसा होगा, समझ ही नहीं पाते बच्चे। इसलिए मैं थोड़ा इमोशनल होता हूं और देखता हूं कि बच्चा बदमाशी कर रहा होता है तो मुझे दुख होता है <laughs> कि तुम अपने फ्यूचर को सीरियसली नहीं ले रहे हो, क्या बनोगे आगे चलकर। जब समय बीत जाता है तब दुख होता है।